क्या आप एक massage therapist हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के इचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है. इस वीडियो में, हम आपको Australia में massage therapist के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं. इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें हेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया इमिग्रेशन चैनल A to Z इमिग्रेशन अपडेट्स में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आउस्ट्रेलिया में प्रोफेशनल्स के लिए स्किल्स और करियर स्कोप पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजर है इस विडियो में हम massage therapist से एक Australia employer की job profile से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे हम massage therapist के लिए उपयोग तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे यह massage therapist को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं हम massage therapist के profile पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए new-term education और experience की जरूरतों को भी देखेंगे हम यह भी देखेंगे कि आपके profile के लिए skill level, license और registration की क्या जरूरते हैं हम massage therapist के profile पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio और मुख्या IU word पर भी चर्चा करेंगे current job openings, पिछले 5 सालों का analysis, future expectations और career scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे हम massage therapist के ओसतन सापताहिक work hours और wage rate या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे वीडियो के end में हम आपको अलग-अलग visa options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, permanent residency पाने और इस profile पर Australia में पढ़ाई करने के visa options तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के end तक हमारे साथ बने रहे अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके profile description पे Australia में हर व्यवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुलजा हुआ profile description बनाया गया है जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है इस code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation या INZSCO code कहा जाता है यह ANZSCO code आपको किसी भी profession में आपकी जिम्मेदारियां तथा job role के बारे में जानकारी देता है Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स Agency, Australian Bureau of Statistics, ABS in codes के रिचता है और ABS के द्वारा ही इन codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है तो चलिए अब आपके व्यवसाई के ANZSCO profile definition के बारे में जानते है Massage Therapist के profile का ANZSCO code 411611 है ABS के original content की authenticity को बरकरार रखने के लिए profile description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ English भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे Massage Therapist performs therapeutic massage and administers body treatments for relaxation, health, fitness and remedial purposes Australia में ऐसे बहुत से industry sectors हैं जहां आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं आए एक बार कुछ जरूरी job sectors और industries पर नजर डालते हैं Massage Therapist के profile पर काम करने वाले ज्यादातर candidates मुख्य रूप से health care और social assistance में कार्यरत हैं Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है एक massage therapist के profile पर काम करने के लिए आपके पास AQF Associate Degree, Advanced Diploma या Diploma या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है और massage therapist का skill level 2 है Australia और New Zealand के हिसाब से इस group के job level में AQF Associate Degree, Advanced Diploma या Diploma और higher qualification की जरूरत होती है इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की जरूरत भी हो सकती है अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो आपको migration skills assessment की जरूरत रहती है जो आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरीए की जाती है हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग जरूरते होती है अगर आप massage therapist के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष experience की जरूरत है यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि experience की ये requirement सिर्फ skill assessment के लिए मान्य है परन्तु employees की job के लिए experience requirement इससे अलग हो सकती है आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किसम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का में एज ग्रूप 49 से 54 वर्ष है और औसतन आयू 43 साल है जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है तो आईए अब आपके profile में पूरुश तथा महिलाओं की जैन्डर रेशियो पर नज़र डालते हैं मसाज थेरपिस्ट में महिलाओं का 80.4 प्रतिशत हिस्सा है Australia में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers फुल टाइम या पार्ट टाइम बेसिस पर काम करते हैं फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है अगर हम आपके profile की बात करें तो massage therapist के profile के 29.7 लोग फुल टाइम काम करते हैं इस field में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफते में average काम करने का time 35.5 घंटे हैं जोब ओपनिंग्स की गिंती, company turnover और employment growth के उपर निर्भर करती है पिछले पांच सालों तक के statistics के हिसाब से इस field में expected जोब ओपनिंग्स 10,001 से 25,000 के बीच हैं massage therapist के case में यह गिंती औसतन सत्र पर है ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंग अच्छी व्रिधी दर प्राप्त कर सकता है Australia में कुछ ऐसे काम है जहां applicants को अपने profile से जुड़े licensing body से license तथा registration लेने की जरूरत होती है अगर हम massage therapist के profile की बात करें तो इस profile के लिए हमें license तथा registration की कुछ cases में जरूरत नहीं है अब हम सबसे महत्वपून factor average weekly earning को study करेंगे Australia में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 Australian dollars है ABS के हालिया सवे के मुताबिक massage therapist का ओसतन सापताहिक वेतन Tax deduction से पहले air are no earnings data available for this occupation Australia dollars है जिसमें से आपके salary slab के अनुसार tax की कटोती करी जाती है अगर आप किसी भी stream में permanent residency के लिए application फाइल करना चाहते हैं तो process शुरू करने के लिए पहला कदम migration skill assessment है इसके अलावा कुछ cases में जैसे work permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद professional year शुरू करने के लिए आम तोर पर migration skill assessment के positive result की जरूरत होती है Australia में विभिन profile categories के लिए अलग-अलग assessment bodies है massage therapist के लिए migration skill assessment, vocational education and training assessment services VETASCSS के द्वारा की जाती है अगले section में हम Australia में job के लिए apply करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी steps के बारे में चर्चा करेंगे हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने job portal को भी देखेंगे यहां आप अपने profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा options को देख सकते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये video पसंद आई है तो आप हमें subscriber target पचास हजार challenge को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें कृपया अभी इस channel को subscribe करें और इस वर्ष के आंग तक पचास हजार subscribers को achieve करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयों की सराहना करते हैं और अगर हमें इस video पर 100 likes मिलेंगे तो हम आपके लिए इस profile के PR process और visa filing पर एक detailed video बनाएंगे इसके इलावा हमें comment में ये जरूर बताएं कि आप इस series में next video किस विशे पर देखना चाहते हैं क्या आप Australia में नौकरी के लिए online या offline apply करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल Australia में हैं या फिर India, Pakistan, Nepal या किसी अन्य जगह से भी किसी Australian job के लिए apply करना चाहते हैं तो एक professional के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, job options ढूणना तथा सही तरीके से job के लिए approach करना होता है एक अच्छी Australian job प्राप्त करने के सफर में कई जरूरी steps शामिल होते हैं जैसे कि Australian style resume बनाना, cover letter तयार करना, उच्छे job पॉर्टल खोजना, अपने sector की jobs के लिए online या offline apply करना तथा online, offline interviews के लिए तयारी करना अपना bio data तथा resume तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि Australian employer वास्तव में आपसे क्या expect करता है एक अच्छी तरह से तयार किया गया resume recruiter का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीद्वारों से श्रेश्ट दिखा सकता है सक्रिय भाशा, keywords और कुछ छोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम resume को विजेता में बदल सकता है अगर आप एक professional Australian style resume तयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी expert resume writing team की सेवाई ले सकते हैं या हमारी resume से संबंधित videos को देख सकते हैं, जिसमें Australian standards के हिसाब से एक perfect resume लिखने की जानकारी उपलब्ध है Australia सरकार ने job active नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्ववयापी सेवा दी है अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरीए, job active, employers और jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना CV भी साजह कर सकते हैं जिससे आप direct employers और employment agencies के हमारे valuable network को आपके लिए उप्यूकत अफसर खोजने के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं Adzuna, Career One, Career Jet और Indeed Australia, Australia में online नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है इसके इलावा top 15 job portals की एक detailed list भी download करें जहां आप अपनी profile के लिए Australia में सबसे suitable employment का अवसर पाने के लिए online apply कर सकते हैं अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्द visa subclasses के बारे में संक्षेप में जानेगे Australia में बहुत से pathway programs और visa subclasses हैं जिनके जरिये एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है इन visa subclasses को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो है स्किल्ड माइग्रेशन वीजर्स सबक्लास 189 योग की permanent residency पाने की direct subclass है स्टेट या regional nomination visas सबक्लास 190 और 491 यो state nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं Permanent Residence, Skilled Regional, Visa subclass 191 और 887 योग की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं Employer Sponsored Visas subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी sponsorship या nomination के थू PR तथा work permit प्राप्त कर सकते हैं Business innovation, investment और entrepreneur stream visas सबक्लास 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में invest करके या फिर किसी innovative idea योग की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्त कर सकते हैं कुछ specific targeted sectors के लिए Global Talent Visa और सबक्लास 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का mark प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि massage therapist के profile के लिए कौन से visa सबक्लास से खुले हैं तो आप description में दिये गए link पर click करें आप massage therapist के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Massage Therapist है इस सीरीज में आपको massage therapist के लिए permanent residency file करने की step by step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में study और settle होने के लिए उपलब्द visa विकल्प और visa sub categories हैं तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं अगर आप एक student हैं और massage therapist बनना चाहते हैं तो Australia, पढ़ाई और settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक student, subclass 500 के तहट अपना study visa file कर सकता है हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और subclass 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है जिसे post study work visa कहा जाता है अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर क्लिक करके expert advice ले सकते हैं इस video के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की video और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपिया हमारे channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस video को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर team के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी विडियोज देखें और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं तकि आपको हर नए विडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस विडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detail जानकारी मिली होगी इस विडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए विडियो के साथ फिर मिलेंगे